डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में। चैप्टर फोर की एक्सरसाइज 4.2 चल रही है। पाँच क्वेश्चन हम कर चुके हैं। आज आपको मैं दो ही क्वेश्चन बता पाऊँगा, सिक्स और सेवन। टाइम थोड़ा कम है इसलिए आज मैं दो ही क्वेश्चन बता पाऊँगा। तो चलिए देखते हैं पहले क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसमें ये हमें डिटर्मिनेंट गिवन है और इसकी वैल्यू को ज़ीरो के इक्वल प्रूफ करना है। तो ये थोड़ा अलग तरीके से होगा, वैसे इसे कई तरीके से किया जा सकता है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे जो सिंपलेस्ट तरीका है उससे बताने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो ये थोड़ा अलग तरीके से होगा, ध्यान से देखना इसे। लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में हमें गिवन है, पहली रो के एलिमेंट्स है ज़ीरो ए माइनस बी, दूसरी रो के एलिमेंट है minus A zero minus C, तीसरी रो के एलिमेंट है बी सी ज़ीरो। ठीक है, तो याद होगा आपको एक प्रॉपर्टी हमने ये पढ़ी थी कि अगर हम किसी डिटर्मिनेंट के रो और कॉलम को आपस में इंटरचेंज कर दें, ठीक है, पंक्ति और स्तंभों को अगर परस्पर उनको आपस में उनकी अदला बदली कर दें तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं रो और कॉलम को इंटरचेंज कर रहा हूँ। ठीक है, ये रो के एलिमेंट्स को कॉलम में लिख रहा हूँ ज़ीरो ए माइनस बी। ठीक है, सेकंड रो के एलिमेंट्स को कॉलम में लिख दियो, लिख दीजिए minus A zero minus C. ठीक है, और तीसरी रो के एलिमेंट्स को भी कॉलम में लिख दीजिए बी सी ज़ीरो। ठीक है, तो यहाँ पे हमने प्रॉपर्टी यूज़ की है कि अगर हम किसी डिटर्मिनेंट के रो और कॉलम को आपस में इंटरचेंज कर दें तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू में कोई फर्क नहीं पड़ता है, अनचेंज रहती है। ठीक है, तो ये इक्वल रहेगा। अब ये जो डिटर्मिनेंट यहाँ पर है इसे हम इस फॉर्म में ला सकते हैं। इस फॉर्म में लाने का मतलब है यहाँ पे माइनस ए है तो यहाँ पे पॉज-, ये पॉजिटिव ए हो जाएगा और यहाँ पे माइनस बी है तो उसको माइनस बी बना सकते हैं। ठीक है, तो इसे इस फॉर्म में लाने के लिए मीन्स इसे प्लस ए करने के लिए और इसे माइनस बी करने के लिए यहाँ से माइनस कॉमन ले लेंगे। ठीक है, यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे। ठीक है, यहाँ से जब माइनस कॉमन लेंगे तो ये ए का साइन पॉजिटिव हो जाएगा, बी का साइन नेगेटिव हो जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पे माइनस ए है तो इसे माइनस ए करने के लिए और इसे माइनस सी करने के लिए यहाँ से भी दूसरी रो से भी माइनस कॉमन लेंगे। ठीक है, तो अभी हमने माइनस कितनी बार कॉमन ले लिया, दो बार कॉमन ले लिया है, तो यहाँ पे स्क्वायर आ जाएगा, अभी लिख नहीं रहा हूँ। ठीक है, Minus A zero minus C, ठीक है। तीसरी रो यहाँ पे बी प्लस बी है तो यहाँ पे प्लस करने के लिए, और यहाँ पे प्लस सी है तो इसे प्लस करने के लिए यहाँ से भी माइनस कॉमन लेंगे, ठीक है। तो माइनस हम कितनी बार कॉमन ले चुके हैं, तीन बार, एक बार यहाँ से लिया, ठीक है, फिर दूसरी रो से भी लिया और तीसरी रो से भी लिया, तो तीन बार कॉमन लिया तो माइनस वन की पावर थ्री, ठीक है। अब ये पॉजिटिव हो जाएगा बी सी ज़ीरो, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड को भी लिख दीजिए, zero A minus B minus A zero minus C B C zero. तो इस तरीके से माइनस पहली रो से, दूसरी रो से और तीसरी रो से जब हमने माइनस कॉमन लिया तो राइट हैंड साइड की डिटर्मिनेंट भी लेफ्ट हैंड साइड की डिटर्मिनेंट की के इक्वल बन चुकी है, है ना, बस यहाँ पे नेगेटिव साइन है, ठीक है। तो अब इस डिटर्मिनेंट को लेफ्ट हैंड साइड में ले जाएंगे तो दोनों ऐड हो जाएंगे, ठीक है। तो इसे अब हम राइट हैंड साइड में लेकर के जा रहे हैं, ठीक है। तो जब इसे हम राइट हैंड साइड पे लेकर के जाएंगे तो उसका साइन यहाँ पे जाके पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। आ, इस तरीके से यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो क्योंकि ये एक जैसे डिटर्मिनेंट है, ऐड होके ये दो हो जाएंगे, ठीक है। Two into this determinant equal to zero, two यहाँ पे जीरो पॉइंट टू जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से डिटर्मिनेंट जो हमें गिवन थी उसकी वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो के इक्वल प्रूफ हो चुकी है, ठीक है। और इसे प्रूफ करने के लिए हमने यहाँ पे प्रॉपर्टी यूज़ की कि अगर डिटर्मिनेंट के रो और कॉलम को आपस में इंटरचेंज कर दें तो वैल्यू अनचेंज रहती है, ठीक है। Hence proof. Next question number seven, हमें यहाँ पे डिटर्मिनेंट की वैल्यू को इक्वल प्रूफ करना है four A square B square C square. इससे पहले हमने जितने भी प्रूफ किए थे विदाउट एक्सपेंशन किए थे और बाय यूजिंग प्रॉपर्टी किए थे, ठीक है। तो यहाँ पे भी प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, लेकिन यहाँ पे अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो एक्सपेंशन भी करेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं इसका प्रूफ। लेफ्ट हैंड साइड ले लेंगे, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड डिटर्मिनेंट को हम डेल्टा, सॉरी हाँ डेल्टा से रिप्रेजेंट करते हैं, तो डेल्टा से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ मैं इसको लेफ्ट हैंड साइड को। पहली रो के एलिमेंट्स हैं minus A square A B A C, दूसरी रो के element B A minus B square B C, तीसरी रो के element C A C B minus C square, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहली रो में ए कॉमन है, दूसरी रो में बी कॉमन है और तीसरी रो में सी कॉमन है। ये भी हमने प्रॉपर्टी पढ़ी थी, किसी रो या कॉलम में आ, कोई कांस्टेंट अगर कॉमन होता है तो उसे हम कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से ए कॉमन आएगा, पहली रो से ए कॉमन लेंगे, दूसरी रो से बी कॉमन लेंगे, तीसरी रो से सी कॉमन लेंगे, ठीक है। तो ये आएगा ए बी सी। तो एक लॉजिक तो ये प्रॉपर्टी वाला हो गया। दूसरा लॉजिक हमें राइट हैंड साइड का, का ध्यान रखना होता है कि राइट हैंड साइड में हमें क्या चाहिए। तो राइट हैंड साइड में हमको चाहिए A square B square C square. तो A square B square C square में से तो ए बी सी आ चुका है, ठीक है। तो इट मीन्स अभी ए बी सी एक और बार आएगा, जिससे A square B square C square बन जाएगा, ठीक है। फिलहाल हमने यहाँ से ए कॉमन लिया है तो यहाँ पर बच जाएगा minus A B C. Second row से बी कॉमन लिया है, यहाँ बच जाएगा ए, और ये बी स्क्वायर है, माइनस बी सी, ठीक है। तीसरी रो से सी को कॉमन लिया है तो यहाँ ए बी माइनस सी, ठीक है। दोबारा से देखो यहाँ पे पहले कॉलम में ए माइनस ए ए ए, तो यहाँ पे ए कॉमन आएगा, इसी तरीके से दूसरे कॉलम से बी कॉमन आएगा और तीसरे कॉलम से सी कॉमन आएगा, ठीक है। तो जो राइट हैंड साइड में हमको A square B square C square चाहिए था वो square B square C square तो यहाँ पे बन, बन चुका है, ठीक है। तो पहले कॉलम से ए कॉमन लीजिए, ए स्क्वायर, दूसरे कॉलम से बी जगह बी स्क्वायर, तीसरे कॉलम से सी कॉमन लेंगे, ये जगह सी स्क्वायर, ठीक है। यहाँ जगह माइनस वन वन वन, यहाँ से हमने बी कॉमन लिया है वन माइनस वन वन, तीसरे कॉलम से सी कॉमन लिया है वन वन माइनस वन, ठीक है। राइट हैंड साइड में हमको क्या चाहिए, four A square B square C square, A square B square C square बन चुका है, अब हमें फोर चाहिए और ये फोर आएगा इसका एक्सपेंशन करके, तो या तो डायरेक्टली एक्सपेंशन कर दीजिए, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम इसको और सिंप्लीफाई करेंगे बाय यूजिंग प्रॉपर्टी, ठीक है, और इसलिए हमने प्रॉपर्टी को स्टडी किया था। तो इसे और सिंप्लीफाई करने के लिए किसी रो या कॉलम में ज़्यादा से ज़्यादा जीरो बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे सेकंड कॉलम में पहले कॉलम के एलिमेंट्स को ऐड कर दें वन माइनस वन, तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से तीसरे कॉलम में, तीसरे कॉलम के एलिमेंट्स में पहले कॉलम के एलिमेंट्स को ऐड कर देंगे तो ये भी जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे हमें पहली रो में दो जीरो मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं प्रॉपर यहाँ पे एक दूसरे कॉलम में चेंज करेंगे, C two changes to C two plus C one, ठीक है। दूसरे कॉलम के एलिमेंट्स में पहले कॉलम के एलिमेंट्स को ऐड कर देंगे और तीसरे कॉलम में चेंज करेंगे C three changes to C three plus C one, ठीक है। A square B square C square, पहले कॉलम में कोई चेंज नहीं करना है, दूसरे कॉलम में पहले कॉलम के एलिमेंट्स को ऐड करना है तो minus one plus one zero, plus one minus one zero, one one two, ठीक है। इसी तरीके से इसमें ऐड कर दीजिए minus one plus one zero, one one two, plus one minus one zero, ठीक है।
तो मैक्सिमम जीरोज हम ला चुके हैं। हमें एक्सपेंशन करना होता है उस रो या कॉलम के अलोंग जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा जीरो। तो हम इसमें फर्स्ट रो में यहाँ पे क्योंकि दो जीरो है तो उसके अलोंग भी एक्सपेंशन कर सकते हैं, और दूसरे कॉलम में यहाँ पे भी दो जीरो हैं तो इसके अलोंग भी एक्सपेंशन कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम एक्सपेंशन करेंगे फर्स्ट रो के अलोंग। तो फर्स्ट रो के अलोंग इसको एक्सपेंड कर लेते हैं। ठीक है, पहली पंक्ति के सापेक्ष विस्तार, A square B square C square. ठीक है, तो ये फर्स्ट रो का फर्स्ट एलिमेंट रहेगा माइनस वन। ठीक है, इस जिस रो में है और जिस कॉलम में उसको हटा देंगे तो हमारे पास ये डिटर्मिनेंट बच जाएगी। ठीक है, जीरो की एक मल्टीप्लाई जीरो से, माइनस बीच में माइनस आता है ना, टू टू ज़ा फोर। ठीक है, तो minus one into minus four plus four equal to four A square B square C square. ये ही हमें प्रूफ करना था, राइट आंसर आ गया। ठीक है, हैंस प्रूफ्ड। बाकी क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में। ठीक है।